Hello everyone, welcome back to Tayari online. मैं सुधा। आज के इस वीडियो में हम कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्यपुस्तक स्पर्श भाग एक का बारहवां अध्याय, जिसमें हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा लिखित एक कविता दिया गया है, जिसका नाम है Agni Path. तो आज हम इस कविता का प्रश्न अभ्यास करने वाले हैं। इस कविता को पढ़ाया जा चुका है। यदि आप लोगों ने इस कविता पर बने हुए वीडियो को अभी तक नहीं देखा है तो उसे अवश्य देखें, ताकि कविता आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि इस कविता के माध्यम से कवि हमें क्या सीख देना चाहते हैं। तो चलिए देर न करते हुए प्रश्न अभ्यास आरंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, कवि ने Agni Path किसके प्रतीक स्वरूप प्रयोग किया है? अब यहाँ प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, सबसे पहले इसे समझिए। यहाँ प्रश्न आपसे पूछा गया है कि Agni Path, Agni Path किसके प्रतीक स्वरूप प्रयोग किया गया है? तो यहाँ Agni Path जो है बच्चों, वह जीवन में आने वाली कठिनाइयों के स्वरूप में प्रयोग किया गया है कि हमारे जीवन में बहुत सारी कठिनाइयाँ हैं। अग्नि शब्द से कवि का तात्पर्य है कठिनाइयाँ, कठिनाइयाँ, और पथ शब्द से तात्पर्य है मार्ग, यानी जीवन रूपी मार्ग में जो कठिनाइयाँ आती हैं उसका प्रतीक है Agni Path. अब उदाहरण के तौर पर आप स्वयं को ले सकते हैं। अभी आप नाइन्थ में पढ़ रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप नाइन्थ में टॉप करें, तो इसके लिए आपको मेहनत करनी होगी और जब आप मेहनत करेंगे तो रास्ते में कई कठिनाइयों का सामना आपको करना पड़ेगा, तब जाकर के आप नाइन्थ टॉप कर पाएंगे और फिर धीरे-धीरे आप अपनी मंजिल की तरफ ऐसे ही बढ़ते चले जाएंगे। अब देखिए इसका उत्तर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। कवि ने Agni Path को संघर्षमय जीवन के प्रतीक स्वरूप प्रयोग किया है। कवि का मानना है कि मनुष्य का जीवन संघर्षों तथा कठिनाइयों से भरा है, उसे कदम-कदम पर चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। जैसा कि बच्चों आपको मैंने उदाहरण दिया, आप ही का उदाहरण दिया कि यदि आप नाइन्थ में टॉप करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, कड़ी मेहनत करनी होगी और टॉप तभी कर पाएंगे जब आप खूब मेहनत करेंगे, और जब मेहनत करेंगे तो सामने कठिनाइयाँ भी आएंगी।
तो इन सभी कठिनाइयों को पार करते हुए आप कहाँ पहुँच जाएंगे? अपनी मंजिल की तरफ। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। दूसरा प्रश्न है, मांग मत कर शपथ लथपथ, इन शब्दों का बार बार प्रयोग कर कवि क्या कहना चाहता है? तो देखिए बच्चों, यहाँ कवि हरिवंश राय बच्चन कहते हैं कि जीवन में जो भी कठिनाइयाँ आपके सामने आती हैं आप उसे स्वयं पार करें, किसी से सहारा ना ले। कर शपथ, यहाँ कहते हैं कि तुम शपथ करो कि तुम्हें अपनी चुनौतियों को स्वयं पार करना है। लथपथ यानी सना हुआ। जब हम अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हैं तो रास्ते में बहुत सारी चुनौतियाँ आती हैं। उन सारी चुनौतियों को पार करते हुए हम कहाँ पहुँचते हैं? अपने लक्ष्य की तरफ पहुँचते हैं। तो कवि कहते हैं कि अपने लक्ष्य की प्राप्ति में जो भी कार्य तुम्हें करना है वह तुम स्वयं करो, किसी से सहारा मत लो। उत्तर लिखिए इस प्रकार से इसका, मांग मत कर शपथ लथपथ। इन शब्दों का बार बार प्रयोग कर कवि यही कहना चाहता है कि मनुष्य को अपनी लक्ष्य प्राप्ति के लिए किसी भी प्रकार की अनपेक्षित चुनौतियों के लिए तैयार रहना चाहिए। उसे इस मार्ग में बिना किसी सहारे, सुखों की अभिलाषा और हर परिस्थिति का सामना करते हुए अपने लक्ष्य पर ही ध्यान केंद्रित करना चाहिए। मान लीजिए कि आपका गोल है कि आप टेंथ में टॉप करो, आप कैसे उस गोल को फाइंड आउट करोगे? हम्म, कैसे प्राप्त करोगे उस गोल को? क्या आप अपने परिवार की सहायता लेकर के करोगे? नहीं, इसे प्राप्त करने में आपको खुद मेहनत करना होगा। हर सब्जेक्ट को बारीकी से पढ़ना होगा, नोट्स बनाने होंगे, तब जाकर के आप सफल होगे। तो यह एक उदाहरण है आपके लिए कि अपने लक्ष्य की प्राप्ति आपको स्वयं के मेहनत से ही करनी है, किसी की मदद नहीं लेनी है और आपको शपथ लेना है। शपथ लेना यानी कि सौगंध लेना है कि मुझे टेंथ में टॉप करना है, तभी आप कर पाओगे। और जब आप मेहनत करोगे तब जा कर के आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाओगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, एक पत्र छाह भी मांग मत, इस पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। कवि कहते हैं कि एक पत्र छांग भी मांग मत, क्यों कहते हैं?
इस पंक्ति का आपको आशय स्पष्ट करना है। तो देखिए इसका उत्तर बहुत ही आसान से शब्दों में आप लिख सकते हैं। एक पत्र छां भी मांग मत। इस पंक्ति का आशय यह है कि कठिनाइयों से भरे मार्ग में मानव को किसी सहारे की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। उसे हर कठिनाइयों का सामना स्वतः करते हुए अपने लक्ष्य प्राप्ति की ओर बढ़ना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको कहा बच्चों कि जब आप कोई लक्ष्य निर्धारित करते हैं कि मुझे ये कार्य करने हैं, तो उस पर आपको स्वयं मेहनत करनी होती है, ना कि दूसरों की मदद के लिए रुके रहते हैं। अगर आप किसी से अपेक्षा रखेंगे कि नहीं वो मुझे सब कुछ करके देगा, तो आप कभी भी सफल नहीं हो पाएंगे। ये चीज़ें आपको यहीं पर रोक देगी। तो हमें कभी भी लक्ष्य की तरफ बढ़ते हुए किसी से अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित का भाव स्पष्ट कीजिए। कविता की पंक्तियां दी गई हैं, इसके भाव आपको स्पष्ट करने हैं। पंक्तियां कुछ इस प्रकार से हैं, तू न थकेगा कभी, तू न मुड़ेगा कभी। कवि कहते हैं कि यदि आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचना है तो रास्ते में चाहे जितनी भी कठिनाइयां आए, आप उनसे थक कर रुकेंगे नहीं और अपने लक्ष्य से भटकेंगे नहीं, तभी जाकर के आप लक्ष्य को प्राप्त कर सकेंगे। जैसा कि बच्चों मैंने उदाहरण दिया आपको कि यदि आपको टेंथ में टॉप करना है तो आपको क्या करना होगा। आपका लक्ष्य है टेंथ में टॉप करना, ठीक है। कैसे करेंगे? तो आप क्या करेंगे, एक रणनीति बनाएंगे कि मुझे इस तरीके से पढ़ाई करनी है, सभी सब्जेक्ट्स के नोट्स बनाने हैं, तब जा कर के आप टेंथ में टॉप कर पाएंगे, अच्छे नंबर ले आएंगे। तो देखिए सीधा सा इसका उत्तर हो जाएगा। प्रस्तुत पंक्ति का भाव यह है कि कष्टों से भरे इस मार्ग में रुकना और थकना नहीं है। मनुष्य को केवल अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित कर आने वाली चुनौतियों से न घबराकर आगे बढ़ते रहना है। तो जब आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ेंगे तो रास्ते में बहुत सारी चुनौतियां आएंगी, तो इन चुनौतियों से आपको घबराना नहीं है, बल्कि डटकर इसका सामना करना है और अपने लक्ष्य तक पहुंचना है। पांचवा प्रश्न भी आपका भाव स्पष्ट करना है। पंक्ति है, चल रहा मनुष्य है अश्रु स्वेद रक्त से लथपथ लथपथ लथपथ। तो यहाँ कवि कहते हैं कि मनुष्य जो है वह अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ रहा है, जीवन में तो बहुत सारे सुख दुख आते हैं, उन सभी को पार करते हुए वह आगे बढ़ रहा है। उत्तर हो जाएगा, पंक्ति का भाव यह है कि संघर्षमय मार्ग में सबसे सुंदर दृश्य यही हो सकता है कि मनुष्य अपना पसीना बहाते हुए उस मार्ग पर बढ़े चला जा रहा है। शरीर से पसीना बहाते हुए और खून से लथपथ होते हुए भी मनुष्य निरंतर अपने मार्ग में आगे बढ़ते जा रहा है, क्योंकि ऐसा ही मनुष्य सफलता प्राप्त करता है। तो यहाँ पर कवि क्या कहते हैं कि जो मनुष्य अपनी परवाह किए बगैर अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ता है, वही मनुष्य सफल होता है। तो यदि आपको सफल होना है तो मेहनत करें और सफलता हासिल करें। छठा प्रश्न है, इस कविता का मूल भाव क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो इस कविता में कवि क्या कहना चाहते थे ये आपको बताना है। देखिए बच्चों, इसका उत्तर होगा Agni Path कविता कवि हरिवंश राय बच्चन द्वारा रचित एक प्रेरणादायक कविता है। इस कविता के द्वारा कवि मनुष्य को संघर्षमय जीवन में हिम्मत न हारने की प्रेरणा दे रहा है। कवि जीवन को अग्नि से भरा हुआ मानता है। इस जीवन में संघर्ष ही संघर्ष है, परंतु मनुष्य को चाहिए कि वह इससे न घबराए, न ही अपना मुंह मोड़े और बिना किसी सहारे की अपेक्षा कर मार्ग में आगे बढ़ते रहे, क्योंकि अंत में ऐसे ही संघर्षशील पुरुषों का जीवन सफल होता है। तो अंत में कवि यही कहते हैं कि वही मनुष्य आगे बढ़ पाता है जो रास्ते में आए सभी समस्याओं का समाधान करता हुआ आगे बढ़ता है। तो प्रश्न अभ्यास यहीं समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। कोई प्रश्न हो बच्चों या सुझाव हो तो उसे कमेंट में अवश्य लिखें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो कर लें। मिलते हैं आपसे अगले अध्याय के साथ, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।